Hey guys, I'm Shiv.
Hey guys, I'm Aru.
So welcome back to my channel.
Shiv Arnav.
So guys, कैसे हो आप लोग? ज़रूर कमेंट बॉक्स पे मेंशन कर देना और हमें बताना। तो गाइज आज हम एक एक और टॉपिक लेके आए हैं आ, कि मतलब आरू ही बताएगा।
गाइस हमारा ये टॉपिक रहेगा dating app dating dating app के बारे में हम आपसे बात करना चाहते हैं। सो,
आज का हमारा यही टॉपिक रहेगा कि Dating app से सावधान रहे। तो गाइज सावधान रहे इसका मतलब आप शायद समझ गए होंगे कि किस बारे में।
हम्म बात होने वाली है।
Dating app में बहुत सारे ऐप होते हैं और कुछ लोग ऐप वो यूज़ भी करते हैं, कुछ लोग नहीं भी यूज़ करते होंगे, अगर बाद में यूज़ करने की सोच भी रहे होंगे तो उसमें फ़ायदे होते हैं और नुकसान भी बहुत ज़्यादा होते हैं। तो आज हम इसी टॉपिक पे बात करेंगे कि गे गे Dating app से आपको क्या नुकसान हो सकता है या फिर आपको क्या सावधानी उसके लिए बरतनी चाहिए। तो गाइज़ ग्राइंडर, ब्लूड, टिंडर या फिर रोमिल, ऐसे बहुत सारे ऐप है, शायद आपको पता भी होगा। तो इन ऐप में ना मतलब वो ऐप बुरी नहीं होती, बिल्कुल नहीं, पर वहाँ पर जो लोग होते हैं ना या फिर जो लोग वहाँ पर अवेलेबल होते, एक्टिव होते, प्रेजेंट होते, वो लोगों से आपको सावधान रहना है।
हम्म। उनमें से सब लोग बुरे नहीं होते, कुछ परसेंट लोग बुरे होते हैं, तो उनसे आपको सावधानी बरतनी है, सावधान रहना है।
तो सावधान कैसे रहें? आप बोलोगे कि आपको सावधान रहना है पर आप कैसे रहोगे? तो गाइज़ बहुत सारे ऐसे केसेस में होता है कि कुछ लोग क्या करते हैं, जब भी हम मैसेज करते हैं, ठीक है, नॉर्मली हमारी बातचीत रहती है, हम बात करते करते हैं, ठीक है, बात हो जाने के बाद क्या होता है कि आ, वो लड़का या फिर कोई भी होगा इंसान जिससे आपने डेटिंग के लिए बोला है कि हाँ भाई मैं आ जाऊँगा, तो इस कंडीशन में हम उसके यहाँ वहाँ पर जाते हैं। वहाँ पर जाने के बाद क्या होता है, क्योंकि ना आरू के एक फ्रेंड के साथ ऐसा इंसिडेंट हुआ हो, हो, हुआ था, आ, जो आरू आपको बताएगा अभी, आ, उसके बाद मैं अपनी आ, मतलब राय बताऊंगा, बट अभी फ़िलहाल के लिए आपको आरू एक एग्जांपल देगा, तो उस एग्जांपल से शायद आपको थोड़ा बहुत हिंट मिल सकता है या फिर थोड़ी बहुत आपको आ, मदद हो सकती है।
हम्म। हम्म सो गाइस मैं एक स्टोरी बताऊंगा पहले। स्टोरी नहीं है वो रियल है, बट स्टोरी ही है अभी समझ लो। हाँ, हुआ ऐसा था, एक मेरा फ्रेंड था अतुल नाम का, जो कि मेरा बहुत अच्छा फ्रेंड था। तो एक बार वो ग्राइंडर यूज कर रहा था, उनमें से मतलब उस ऐप में किसी ने उसको मिलने के लिए बुलाया, और जहाँ पे मिलने के लिए बुलाया था वो आउटसाइड था, मतलब वहाँ पे कुछ ज़्यादा घर वगैरह नहीं था, एक दो घर था, वो भी बहुत दूर दूर। तो वो बंदा उसको अच्छा लगा जिसने मिलने के लिए बुलाया था, तो वो मिलने के लिए गया था उससे।
बट हुआ क्या कि उसने मतलब जिसने बुलाया था वो बोला कि मतलब एज वगैरह सब कुछ ठीक ठाक सा था, वो मिलने के लिए गया। वहाँ पे जाने के बाद रास्ते में उसको तो अकेला बंदा ही मिला, वो दोनों मिले, बात बात की। उसके बाद बोला कि पास में ही रूम है, चलो हम दोनों चलते हैं। तो मेरे फ्रेंड को लेके गया वहाँ पे। वहाँ पे जाने के बाद तीन या चार दोस्त उसके और थे जो कि सब तीस के ऊपर ही थे, तीस पैंतीस तीस पैंतीस ऐसे थे, चार फ्रेंड उसके और एक वो, टोटल हो गए पाँच। तो जब वो मेरे फ्रेंड ने इतने सारे लोगों को देखा तो वो डर गया, डर के मारे सोचा, उसने बोला कि मैं रूम पे जा रहा हूँ कि मुझे नहीं करना ये सब। बट उसने अ, मतलब जो लोग थे वहाँ पे उन्होंने क्या किया, उसको ज़बरदस्ती वहाँ पे पकड़ के रखा, दारू वगैरह पिला दिया, बाद में उसके साथ जो भी करना था किया, सेक्स वगैरह। तो सेक्स करने के बाद उसका एक वीडियो भी बना लिया और सुबह मतलब वो बेहोश के हालत में ही था। सुबह जब उसको होश आया तो मतलब निकल के आया बाहर। जब निकल के आया तो उसके मोबाइल में वो वीडियो आ गया मैसेज में कि ये वीडियो हमने शूट किया है, हम जब भी तुझे तुझे मिलने के लिए बुलाएंगे तो तुमको आना पड़ेगा, नहीं आए नहीं आओगे तो ये वीडियो मैं व्हाट्सअप ग्रुप या फेसबुक जितने भी सोशल साइट के ऐप हैं तो वहाँ पे शेयर कर दूँगा, तुम्हारी बदनामी वगैरह होगी। तो बहुत डर गया, डर गया। फिर जब भी वो लोग उससे मतलब मिलने के लिए बोलते थे, वो नहीं जाने का मन होता था, फिर भी वो लोग बोलते थे ये वीडियो मैं शेयर कर दूंगा तुम्हारी फैमिली वालों को, सबको पता चल जाएगा ये वगैरह। उसके बाद यही सब बोल के उसको बुलाते थे, बहुत मज़े लेते थे उसको, उसको बहुत दर्द भी देते थे। ऐसे उसके साथ हो गया था। बाद में फिर मुझसे भी बात बात करना मतलब बंद हो गया, तो मुझे पता भी नहीं चला आगे की क्या स्टोरी थी, क्या हुआ उसके साथ। फ़िलहाल अभी तो ठीक है, कभी कभी मैसेज पे बात होती है, बट मैं उस टॉपिक पे अब नहीं पूछता हूँ because वो दिल्ली चला गया जॉब करने के लिए। तो गांव में था तब उसके साथ वो सब होता था, अभी दिल्ली गया है तो अब वो लोग इतना दूर तो नहीं जा सकते उसके पास। तो फ़िलहाल ठीक से ही बात होती है, बाकी का तो अभी ये बताएगा।
तो गाइज़ आरू ने जो भी स्टोरी आपको शेयर की या फिर बताई, ये उसके लाइफ में पर्सनली उसके साथ जो एक फ्रेंड था, उस फ्रेंड के साथ जो भी सब कुछ घटा, तो उस रिलेटेड उसने सारी हकीकत आपको बता दी। शायद आपको थोड़ी बहुत तो आ, मतलब ये दिमाग में आया होगा कि लोग जब ग्राइंडर पे आते हैं और मीटिंग के लिए जब हमें बुलाते हैं तब आ, क्या होता है। तो गाइज़ इसमें सावधानी आपको क्या बरतनी है। सबसे पहले देखो गाइज़, आपको नॉर्मली बातचीत रहती है, ठीक है, आप हाई करते हो, you from वगैरह ये सब कुछ चलता रहता है। फिर बाद में ना वो मीटिंग के लिए अगर बुलाता है, ठीक है, अगर आप मतलब ये ऐसा नहीं होता कि हाँ ठीक है सारे लोग गलत हैं, पर कुछ लोग ऐसे होते हैं ना जो पूरी कम्युनिटी के ना पूरा ख़राब कर देते, पूरा एक बोलते हैं ना गंदी नाले के कीड़े हो जाते हैं वो। तो इसलिए ना ऐसे लोगों से आपको सावधान रहना है। अगर आप ठीक है उसके रूम पे जाते भी हो, जाने के बाद आपको सबसे पहले ना वो लड़का अकेला है या फिर उसके साथ और भी है, ठीक है, आपने मीटिंग करने दो लड़कों को भी अगर आपने हाँ बोला है तो हाँ ठीक है, बट अगर आपने ठीक है एक लड़के के साथ मीटिंग करने के लिए बोला है और बदले में आपको चार पाँच या फिर दो ही दिखाई दे रहे, इस मामले में ठीक है, आप एक्सेप्ट भी कर लेते हो, ऐसा ही नहीं है, क्योंकि कुछ लोग ऐसे भी होते हैं कि ठीक है, दो लोग उनको एक ज़रा लालच आता है कि चलो दो लोगों से मज़ा आएगा मुझे, तो इस मामले में ठीक है, वो लालच भरे नज़रों से आ, या फिर आ, कुछ सेल्फी मतलब बोल सकते हैं कि सेल्फिश होके आ, वैसा कर देते हैं, ठीक है, वहाँ पर जाते हैं, उनके साथ लेट जाते हैं, रात भर जो कुछ होना है वो सब हो जाता है। बट इन सब मामले में वो वो लोग एक चीज़ भूल जाते हैं कि जो लड़का हमसे एक लड़का समझ के दो लोगों से मिलवाता है, वो लोग मतलब वो लड़का क्या पता मतलब आगे की भी सोच रहा होगा। तो इसलिए गाइज़ जब भी आपको अगर बुलाता है, ठीक है, एक लड़का है तो ठीक है, जाने के बाद उस रूम में पहली बार आप पूरा रूम अच्छे से तलाश कर लेना कि इसने कहीं छुपाया नहीं। और आपने मतलब बहुत सारे ऐसे न्यूज़ में भी देखा है, पिक्चर में भी देखा है कि लोग कैमरा छुपाने के लिए कहाँ कहाँ इस्तेमाल करते हैं। कोई लोग मतलब बॉक्स के बॉक्स के पीछे छुपाता है, कोई मतलब अपने आ, जो होता है ना फूलदानी या फिर गुलदस्ता के बीच में छुपाता है, कोई ऊपर छुपाता है, कहीं ना कहीं तो लगा रह, रहता है किसी का कैमरा। तो ऐसे मामले में आपको सावधान रहना है कि जो भी जहाँ पर भी आप डेट के लिए जा रहे हो तो प्लीज़ गाइस सावधानी ज़रूर बरतना। और साथ ही साथ गाइस अगर आप किसी को डेट पे अपने घर में बुला रहे हो तो प्लीज़ गाइस उसकी वीडियो मत बनाना, क्योंकि गाइस क्या होता है मतलब मुझे एक समझ में नहीं आता लोग वीडियो बना के उसको ब्लैकमेल करना ही क्यों चाहते। क्योंकि अगर ठीक है मान लो अगर किसी को ऐसा लगता है कि नहीं मैं इसको ब्लैकमेल करूँगा तो हमारे पास रोज़ आएगा, वो आएगा आपके साथ रोज़ करने आएगा, बट जब उसका एक मेंटल बैलेंस ख़त्म हो जाएगा ना तब आपकी भी वाट लग सकती है। तो इसलिए अगर जो भी आप मतलब ऐसी कुछ हरकत करता है तो गाइज़ उनसे ना सच में रिक्वेस्ट करता हूँ हम दोनों भी कि ऐसे कुछ मत कीजिए, क्योंकि आपके लिए वो एक मतलब एक सेकंड का या फिर कुछ मिनट का खेल होता है, बट किसी के लिए ना वो पूरी लाइफ का खेल बन जाता है, उसकी पूरी लाइफ तबाह हो जाती है। तो गाइज़ प्लीज़ ऐसे मामले में आप भी सावधान ज़रूर बरतना कि आपको अगर Dating app है ठीक है आप इंजॉय करो, आपका मतलब वो पर्सनली क्वेश्चन है या फिर पर्सनली आपका वो आ, एक डिसीजन होता है, इसके ऊपर कोई कुछ नहीं बोल सकता, इवन हम नहीं बोल सकते। बट बस हम यही बोलना चाहते हो कि अगर आप Dating app यूज़ करते हो तो ऐसे लोगों से ज़रूर बचिए और सावधान पूर्वक ऐसे मामले से ज़रा थोड़ा सा ध्यान रखिए, क्योंकि आपने अगर नक्षत्र बागवे का अगर चैनल देखा होगा, क्योंकि वो भी मतलब सो एल जी बी टी के बारे में आप सभी को पता है नक्षत्र बागवे, तो उन्होंने भी आ, मतलब एक वीडियो में ऐसा मतलब एक किस्सा बताया था जो महाराष्ट्र में हुआ था उस लड़के के साथ, कि उस लड़के के साथ क्या-क्या हुआ था। उसने मतलब उन्होंने बताया था उस वीडियो में कि आ, मतलब आ, बहुत कुछ आ, उसमें हुआ था कि उस लड़के का मतलब आ, आ, चेन चुरा लिया था, गोल्ड का चेन था उसके पास तो वो चुरा लिया था, पर्स चुरा लिया था, उस उसके हाथ में जो घड़ी थी वो चुरा ली थी, ऐसे बहुत कुछ आ, मतलब उससे छीना था और उसे मारा पीट कर उसे फिर से अपने घर भगा दिया था।
हम्म।
तो गाइस प्लीज़ अगर आप सच में Dating app यूज़ करते हो तो ज़रूर सावधान रहे ऐसे लोगों से, क्योंकि ये लोग ना मतलब आपके साथ फिज़िकली ठीक है, फिज़िकली सब कुछ तो करवा लेते हैं, बट आपका एक अलग तरीके से भी फ़ायदा उठाते हैं, तो ऐसे लोगों से सावधान रहे।
तो गाइज़ बस यही हम कहना चाहते हैं कि Dating app अगर आप यूज़ करते हो तो यही सावधानी आपको बरतनी है।
सो गाइस मतलब आ, किसी ने आपको बुलाया जैसे Dating app पे तो वहाँ पे जाने के पहले लोकेशन तो ज़रूर चेक कीजिए वो एरिया कैसा है लाइक पब्लिक प्लेस है या फिर आजू बाजू में दो चार घर है कि नहीं है। ऐसे मतलब आउटसाइड में मत जाइए वहाँ पे मतलब आपके लिए बहुत डेंजरस इलाका हो सकता है आपके साथ कुछ भी हो सकता है। तो डेट करते टाइम पब्लिक प्लेस मतलब पब्लिक प्लेस मतलब ऐसा नहीं कि पब्लिक प्लेस में मतलब वहाँ पे थोड़े बहुत घर होने चाहिए ऐसा मतलब ताकि आपके साथ कुछ गलत हो अगर आप शोर करना चाहो तो आजू बाजू कोई तो हो आपको बचाने वाला। ऐसे आउट एरिया में जाओगे वहाँ पे आप चिल्लाओगे भी कुछ भी करोगे वहाँ पे कोई देखने के लिए नहीं आएगा आपके साथ जो होना था वो हो भी जाएगा वीडियो भी बन जाएगी आप ज़िंदगी भर पछताओगे। इसलिए लोकेशन देख के जाइए। ओके गाइस एंजॉय करिए बस लोकेशन देख के जाइए।
So guys यस सो गाइज़ ये रहा हमारा आज मेन आपके लिए Motivational Vlog वीडियो जो भी बोल सकते हो। पसंद आएगा तो ज़रूर चैनल को सब्सक्राइब करके जाना और साथ ही साथ लाइक शेयर कमेंट ज़रूर कर देना और इंस्टाग्राम पे भी ज़रूर फॉलो कर देना। इंस्टाग्राम का आईडी नेम है
shiv.arnav.
सो गाइज़ मिलते हैं हम नेक्स्ट इंटरेस्टिंग वीडियो के साथ। तब तक आप हमेशा हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और दूसरों को भी खुश रखिए।
मुस्कुराते रहिए।
So be happy, bye.
Be smile. Bye bye.